दोस्तों अगर आपके इंपॉर्टेंट फोटोज गलती से डिलीट हो गए हैं तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो। जीमेल से आप अपने डिलीटेड फोटोज को दोबारा कैसे वापस ला सकते हो, क्योंकि काफी टाइम ऐसा होता है कि गलती से हमारे जो इंपॉर्टेंट फोटोज होते हैं वो गैलरी से डिलीट हो जाते हैं, हम डिलीटेड फोटोज को रिकवर नहीं कर पाते हैं, वापस नहीं ला पाते हैं, काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसको आप यूज करके आप जीमेल से अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो, वापस ला सकते हो। देखो एक चीज मैं आपको क्लियर बता दूं, अगर आप फोटोज का बैकअप कभी भी क्रिएट नहीं करते हो, जीमेल में अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को सेव नहीं करते हो, दोस्तों आप अपने डिलीटेड फोटोज को कभी भी रिकवर नहीं कर पाओगे। इसलिए जीमेल में फोटोज को सेव करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। लगभग 90% लोग अपने फोटोज को कभी भी जीमेल में सेव नहीं करते, जिस वजह से अगर उनका फोटो डिलीट हो जाता है वो डिलीटेड फोटोज को रिकवर नहीं कर पाते। ठीक है, मैं आपको क्लियर बता दूं कि अगर आप फोटोज का बैकअप क्रिएट नहीं करते हो, जीमेल में फोटोज को सेव नहीं करते हो, आप चाहे कितना भी हाथ पैर मार लो, आप चाहे कुछ भी कर लो, आप अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर नहीं कर पाओगे, वापस नहीं ला पाओगे। क्योंकि दोस्तों जब फोटोज डिलीट होते हैं, फोन से डिलीट होते हैं, वो परमानेंट डिलीट हो जाते हैं, फोन में डेटा नहीं होता है, जिस वजह से हम डिलीटेड फोटोज को रिकवर नहीं कर पाते हैं। इसलिए दोस्तों जीमेल में फोटोज को सेव करना काफी ज्यादा जरूरी है। आज के इस वीडियो में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कैसे आप जीमेल में अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को जिंदगी भर के लिए सेव कर सकते हो। तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा जरूरी है, वीडियो को पूरा देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अब चलिए मैं आपको सबसे पहले ये बताता हूं कि कैसे आप जीमेल से अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो। डिलीटेड फोटोज को आप दोबारा से कैसे वापस ला सकते हो। आपके फोन में एक एप्लीकेशन होगा जीमेल, ठीक है, आपको जीमेल को ओपन करना है। जीमेल को ओपन करने के बाद आपको थ्री डॉट पर टैप करना है, आपको इस तरह थ्री डॉट पर टैप करना है। आपके फोन में जितने भी जीमेल अकाउंट लॉगिन होंगे, ठीक है, आपको यहां पर शो हो जाएंगे। दोस्तों आपको एक एक करके सभी जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है, ठीक है। आपको चेक करना है कि किस जीमेल अकाउंट में कितना फोटो सेव है। आप यहां पर देख सकते हो ये जीमेल अकाउंट सेलेक्टेड है, ठीक है। इसके बाद आपको गूगल अकाउंट पर टैप करना है, इस तरह आपको गूगल अकाउंट पर टैप करना है। अब आपको यहां पर काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेटा एंड प्राइवेसी, आपको इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है, आपको नीचे जाना है, ठीक है, आपको सीधा नीचे जाना है, नीचे स्क्रॉल करना है।
आपको इस तरह नीचे स्क्रॉल करना है। अब आपको यहाँ पर ऐप्स एंड सर्विसेज का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस तरह स्क्रॉल करना है, ठीक है। इस पर आपको टैप करना है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गूगल फोटोज का, ठीक है। आपको यहाँ पर एक गूगल फोटोज का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। आपको इस तरह फोटोज शो होगा। फोटोज के अंदर यानी आपके जीमेल में जितने भी फोटोज होंगे आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो 91 फोटोज इस टाइम सेव हैं। हम इस पर टैप करते हैं। अब दोस्तों आपको यहाँ पर सेव किए गए फोटोज आपको दिख जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे इस जीमेल अकाउंट के अंदर 91 फोटोज सेव हैं, ठीक है। तो दोस्तों आपको एक एक करके सभी जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है और दोस्तों आपको इस तरह चेक करना है कि किस जीमेल अकाउंट में कितना फोटो सेव है। ओके, अगर आपको यहाँ पर फोटोज दिख जाते हैं, फोटोज मिल जाते हैं, तो आप बहुत ही आसानी से अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को सेव कर सकते हो, गैलरी में दोबारा से वापस ला सकते हो, रिकवर कर सकते हो, ठीक है। रिकवर करने के लिए आपको फोटो पर टैप करना है, थ्री डॉट पर टैप करना है, आपको यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। आपका फोटो डाउनलोड होकर गैलरी में दोबारा से वापस आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह आप जीमेल अकाउंट से अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो, दोबारा से फोटोज को गैलरी में वापस ला सकते हो, ठीक है। दोस्तों एक चीज मैं आपको क्लियर बता दूं, अगर आप फोटोज का बैकअप क्रिएट नहीं करते हो, अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को जीमेल में सेव नहीं करते हो, दोस्तों आप कुछ भी कर लो अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर नहीं कर पाओगे, ठीक है। क्योंकि जब एक बार फोटो डिलीट हो जाता है, परमानेंट डिलीट हो जाता है, हमारे फ़ोन में डेटा होता नहीं है या आपका फ़ोन रीसेट हो जाता है, तो आप लोग कमेंट करते हो कि हमारे फोटोज वीडियोज डिलीट हो गए हैं, कैसे रिकवर करें। दोस्तों रीसेट होने के बाद फ़ोन पूरी तरह से क्लीन हो जाता है, फ़ोन में कोई भी डेटा नहीं रहता है, ठीक है, जिस वजह से हम डिलीटेड डेटा को, डिलीटेड फोटोज वीडियोज को रिकवर नहीं कर पाते। इसलिए जीमेल में फोटोज को सेव करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर इन फ्यूचर कभी आपके फोटोज डिलीट हो जाते हैं तो आप इस तरह जीमेल को यूज करके अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को रिकवर कर सकते हो, दोबारा से वापस ला सकते हो, ठीक है। अब बात आती है कि कैसे हम जीमेल में अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को सेव करेंगे, लाइफ टाइम तक के लिए कैसे सुरक्षित रखेंगे, ठीक है। दोस्तों फोटो को सेव करने के लिए आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन होगा फोटोज नाम का, ठीक है। ये फोटोज ऐप आपके फ़ोन में जरूर होगा, ठीक है। आप चाहे किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज करते हो, आपके फ़ोन में ये फोटोज ऐप जरूर होगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप जीमेल में अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को सेव कर सकते हो, ठीक है। हम गैलरी को ओपन करते हैं, आप यहां पर देख सकते हो हमने अभी-अभी जीमेल से इन दोनों फोटोज को डाउनलोड किया है, इन दोनों फोटोज को रिकवर किया है, ठीक है।
अब मैं आपको इन फोटोज को जीमेल में सेव करके दिखाता हूं, ठीक है, जीमेल में सेव करके दिखाता हूं। फोटोज को ओपन करना है। जब आप फोटोज को ओपन करोगे, ठीक है, जब आप फोटोज को ओपन करोगे आपके गैलरी के सारे फोटोज आपको फोटोज ऐप के अंदर शो हो जाएंगे, ठीक है, यहां पर आपको दिख जाएंगे। अब आपको करना क्या है, यहां पर टैप करना है, अपने जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है। जिस जीमेल अकाउंट को आप हमेशा यूज करते हो आपको यहां पर जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है जिसमें आपका फोटो सेव होगा, ठीक है। अब आपको करना क्या है, फोटो पर टैप करना है जिस फोटो को आप सेव करना चाहते हो जीमेल में, ठीक है। फोटो पर टैप करना है, फोटो को ओपन करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड का, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। जब आप इस पर टैप करोगे आपका फोटो अपलोड होने लगेगा। आप यहाँ पर देख सकते हो ये वाला फोटो अपलोड हो चुका है। जो भी फोटो अपलोड हो जाएगा उस पर ये आइकन बन जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आप एक एक करके अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को सेव कर सकते हो। अगर आप एक साथ सेलेक्ट करके अपने फोटोज को अपलोड करना चाहते हो, सेव करना चाहते हो, तो आपको इस तरह फोटोज को सेलेक्ट करना है। फोटोज को सेलेक्ट करने के बाद आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। अब आपके सभी सेलेक्टेड फोटोज सेव हो जाएंगे, अपलोड हो जाएंगे। आप एक जीमेल अकाउंट के अंदर 15 जीबी तक का फोटोज वीडियोज फ्री में अपलोड कर सकते हो, सेव कर सकते हो, ठीक है। तो आप यहां पर देख सकते हो हमारे जो फोटोज हैं वो अपलोड हो रहे हैं। मान लो कि आपका फोन खराब हो जाता है, चोरी हो जाता है, टूट जाता है, सिंपली आपको नए फोन में सेम इसी जीमेल अकाउंट को लॉगिन करना है, आपके सभी अपलोडेड फोटोज आपको दोबारा से नए फोन में वापस मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप यहां पर देख सकते हो हमारे फोटोज अपलोड हो गए। अगर हम इन फोटोज को गैलरी से डिलीट कर दें, इन फोटोज को गैलरी से डिलीट कर दें, दोस्तों डिलीट करने के बाद भी ये फोटोज रहेंगे, ठीक है। तो हम इन फोटोज को डिलीट कर देते हैं। हमने इन फोटोज को डिलीट कर दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, परमानेंट इन फोटोज को डिलीट करेंगे, ठीक है। रिसेंटली डिलीटेड से इन फोटोज को परमानेंट डिलीट कर देते हैं, परमानेंटली डिलीट, ठीक है। तो हमने परमानेंट इन फोटोज को गैलरी से डिलीट कर दिया। अब हम फोटोज ऐप ओपन करते हैं। आप यहां पर देख सकते हो डिलीट करने के बाद भी हमारे जो फोटोज हैं वो जीमेल में सेव हैं, ठीक है। अगर आप अपने फोटोज को रिकवर करना चाहते हो, आपको फोटो पर टैप करना है, थ्री डॉट पर टैप करना है, डाउनलोड पर टैप करना है, आपका फोटो डाउनलोड होकर गैलरी में दोबारा से वापस आ जाएगा। बट यहाँ पर एक कंफ्यूजन होता है, ठीक है, कि कौन सा फोटो अपलोड है, कौन सा फोटो अपलोड नहीं है, क्योंकि गैलरी के सारे फोटोज यहाँ पर आपको दिखेंगे। तो दोस्तों अगर आप सिर्फ अपलोडेड फोटोज को देखना चाहते हो, ठीक है, तो पहले मैंने आपको जो तरीका बताया जीमेल में जाकर आपको जीमेल को ओपन करना है, ठीक है। जीमेल को ओपन करने के बाद प्रोफाइल पर टैप करना है, गूगल अकाउंट पर टैप करना है। दोस्तों आपको यहाँ पर अपने सेम उसी जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है जिसमें आपने फोटोज को सेव किया है, ठीक है। इसके बाद आपको गूगल अकाउंट पर टैप करना है, डेटा एंड प्राइवेसी पर टैप करना है, नीचे स्क्रॉल करना है, सीधा आपको नीचे जाना है।
ठीक है, नीचे जाने के बाद आपको इस पर टैप करना है। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है, आपको फोटोज का सेक्शन मिलेगा। ठीक है, इसके पहले 91 फोटोज सेव थे, अब आप देख सकते हो 98 हो चुके हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको सिर्फ वही फोटोज मिलेंगे जो अपलोड होंगे, जो सेव होंगे। ठीक है, आप देख सकते हो अभी अभी हमने इन्हीं फोटोज को सेव किया, अपलोड किया। ये फोटो लाइफ टाइम तक के लिए सेव हो चुके हैं। ठीक है, आपके पास सिर्फ आपका जीमेल अकाउंट होना चाहिए। ओके, अगर आपका फ़ोन खराब हो जाता है, चोरी हो जाता है, टूट जाता है, रीसेट हो जाता है, आपको जीमेल अकाउंट को लॉगिन करना है, आप अपने अपलोडेड सेव किए गए फोटोज को दोबारा से वापस ला सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो दोस्तों ये बिल्कुल सिंपल तरीका है जिसको आप यूज करके अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को ज़िंदगी भर के लिए सेव कर सकते हो। ठीक है, बाकी इसके अलावा कोई और दूसरा तरीका नहीं है जिससे आप अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर पाओ। आप चाहे कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लो, प्ले स्टोर से कोई भी ऐप इंस्टॉल कर लो, डिलीटेड फोटोज आपके दोबारा से वापस नहीं आएंगे, क्योंकि डेटा हमारे पास होता नहीं है, हम काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।